मुझे भविष्य में अपनी कंपनी का आईपीओ लिस्ट करना है या अपनी कंपनी में बहुत सारे डायरेक्टर जोड़ने हैं या अपनी कंपनी के शेयर पब्लिक को इशू करने हैं, गवर्नमेंट की निगाह में ये माना जाएगा कि आप बराबर के लाभ और हानि के भरपाई के हकदार हैं। इसीलिए आपकी जो पार्टनरशिप है वो रजिस्टर्ड होनी चाहिए। बिजनेसेस में अलग अलग लाइसेंस रिक्वायर्ड होते हैं, वो लाइसेंस आपके पास होने चाहिए। अगर नहीं है तो वो लाइसेंस के लिए आप अप्लाई करें। आज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत सारा सिस्टम किया हुआ है। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर Amit Maheshwari और आप सभी का स्वागत करता हूं BusinessGrowth Strategy के इस कोर्स में। और उम्मीद करता हूं कि पिछले वीडियो को ध्यान से आपने देखा होगा, चैप्टर को अच्छे से समझा होगा और अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट किया होगा। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो हर बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, gain customer attention and loyalty. किस तरह से आप कस्टमर के ध्यान को अपने बिजनेस की तरफ आकर्षित कर सकें और अपने कस्टमर को ना एक ऐसी टीम के रूप में डेवलप कर लें कि वो एक लॉयल कस्टमर आपका बन जाए, आपका कस्टमर आपका ब्रांड एम्बेसडर बन जाए। ऐसा क्या किया जाए, ये बात हम समझने वाले हैं और नंबर ऑफ कस्टमर भी बढ़ते जाएं। तो चलिए इस बात का हम शुभारंभ करते हैं। तो सबसे पहले समझ लीजिए, अगर आप कस्टमर रिटेंशन करना चाहते हैं, ज़्यादा कस्टमर चाहते हैं, तो आपको दो तरह के स्टेप्स को फॉलो करना होगा, ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न मेथड। अभी ट्रेडिशनल मॉडर्न मेथड में क्या डिफरेंस है? ट्रेडिशनल मेथड वो है जो आप ऑलरेडी करते आए हैं। अब आपको लगेगा सर हम पहले से ही करते हैं तो आज की क्लास में आप इसको बता क्यों रहे हैं? फ्रेंड्स, आप करते तो आए हैं लेकिन हर एक स्टेप को ना ठीक तरीके से नहीं करते आए, जिसकी वजह से आप कस्टमर का अटेंशन ज़्यादा ग्रैब नहीं कर पा रहे हैं। ज़्यादा कस्टमर का अटेंशन ग्रैब करने के लिए आपको ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न दोनों तरह के मेथड को इंप्लीमेंट करना होगा। सबसे पहले बात करते हैं डायरेक्ट विजिट। बहुत सारे बिजनेसेस इस तरह के हैं जहां पर आपका कस्टमर आपकी शॉप पर, आपके शोरूम पर, आपके आउटलेट पर नहीं आता, या आपकी फैक्ट्री में नहीं आता, या आपके मैन्युफैक्चरिंग सेटअप पर नहीं आता, या आपके ऑफिस में नहीं आता। आपको अपने प्रोडक्ट के सैंपल लेके कस्टमर के यहाँ जाना होता है। तो आपको क्या करना है, आपको अपनी डायरेक्ट विजिट्स बढ़ानी है। और डायरेक्ट विजिट बढ़ाने का तरीका क्या है? ज़्यादा मार्केटिंग करेंगे, ज़्यादा नंबर ऑफ लीड आएंगी, ज़्यादा नंबर ऑफ लीड आएंगी, ज़्यादा क्लाइंट से बात करेंगे, तो नंबर ऑफ लीड्स के बाद आपके नंबर ऑफ विजिट्स भी बढ़ जाएंगी। तो आपको कोशिश करनी है कि नंबर ऑफ लीड्स जितनी ज़्यादा हों उतनी ज़्यादा नंबर ऑफ विजिट्स आप बढ़ा सकें अपनी। उसके बाद फ़ोन कॉल्स। फ्रेंड्स, कहीं भी किसी कस्टमर से बात होगी ना तो आज लोग टेलीफोनिक कम्युनिकेशन करने के लिए तुरंत तैयार हो जाते हैं। तो तरीका क्या है, जो लीड्स आपके पास आई हैं उनसे रेगुलर फ़ोन कॉल्स के ज़रिए आप टच में रहें, ताकि वो हमेशा आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विसेज से अवेयर रहे। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है डायरेक्ट विजिट निकालने के लिए फ़ोन, फ़ोन कॉल्स को भी ठीक तरीके से फॉलो करने की। इसके अलावा जब आप डायरेक्ट विजिट्स भी कर रहे हैं आपके, या आपके एग्जीक्यूटिव डायरेक्ट विजिट कर रहे हैं, या आपके मार्केटिंग रिप्रेजेंटेटिव जो हैं वो डायरेक्ट विजिट कर रहे हैं, या आपकी sales टीम के लोग भी डायरेक्ट कस्टमर से मिल के आ रहे हैं या फ़ोन पर बात कर रहे हैं। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हैं, फेस टू फेस मीटिंग। अब फेस टू फेस मीटिंग भी दोनों तरह से होती है। आपके आउटलेट पर, आपके शॉप पर, आपके शोरूम पर कस्टमर विजिट करता है, आमने सामने मिलते हैं, प्रोडक्ट दिखाते हैं, सैंपल दिखाते हैं, बातचीत करते हैं। या आपने फ़ोन पर बात की है तो उससे एक मीटिंग फिक्स की है कि चाहे तो कस्टमर को अपने यहाँ बुलाया या आप कस्टमर के यहाँ जा रहे हैं। तो फेस टू फेस मीटिंग करने से आपकी विश्वसनीयता और अधिक बढ़ जाती है। अगर आपका प्रोडक्ट बेहतर है तो customer face to face meeting करने के बाद आपके साथ ज़रा कंफर्ट हो जाता है, और जैसे ही कस्टमर आपके साथ कंफर्ट होता है तो डील ऑफ मैच्योरिटी की संभावना कई गुना बढ़ जाती है। उसके अलावा आप अपने क्लाइंट्स को डायरेक्ट मेल कर सकते हैं। जब आपने डिजिटल मार्केटिंग की होगी, ऑनलाइन प्रमोशन की होगी, वो चैप्टर भी अपने आप में एक चैप्टर आने वाला है, वो भी कि भाई डिजिटल मार्केटिंग कैसे करनी है, sales प्रमोशन कैसे करनी है, ताकि ज़्यादा लीड्स आपके पास आएँ। तो जब किसी ने आपको डिजिटल लीड डाली होगी तो वहाँ पर आपका कस्टमर का मेल आईडी भी होगा, तो उस मेल आईडी पर आपके कैटलॉग, आपके ब्रोशर, आपका कंटेंट, आपके इमेजेस, इसके अलावा आपके प्रोडक्ट के वीडियोज़, प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन, सब कुछ रेगुलर शेयर करते रहें। देखिए, कस्टमर रिटेंशन बनाए रखने के लिए, कस्टमर गेन करने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करना पड़ता है कि हम कस्टमर के आसपास दिखते रहें। वो एक डायलॉग है ना, जो दिखता है वही बिकता है। तो दिखने का मतलब क्या है, चाहे आप फेस टू फेस मीटिंग करें, फ़ोन के थ्रू बातचीत करते रहें या मेल के थ्रू रेगुलर अपने कस्टमर को अपडेट करते रहें। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन रेगुलर आप शेयर करते रहें। उसके बाद आपको क्या करना है, प्रिंटिंग या प्रिंटेड एडवर्टीजमेंट मटेरियल सर्कुलेट करना है। वो क्या होता है, लीफलेट हो गए, ब्रोशर हो गए, कैटलॉग्स हो गए, पैम्पलेट्स हो गए, न्यूज़पेपर में इंसर्ट करा दिए या एरिया में डिस्ट्रीब्यूशन करा दिए। आप देखो ना, बहुत सारे स्मॉल स्केल बिजनेसेस में, जैसे मान लीजिए श्री राम कोचिंग इंस्टीट्यूट है, उन्होंने क्या किया, अपने आसपास के सभी घरों में वो पैम्पलेट डिस्ट्रीब्यूशन करा दिया, या उनके पास डेटा आ गया कि भाई यहाँ पर स्टूडेंट्स हैं, वो इस इस क्लास के स्टूडेंट्स हैं, तो उनको उन्होंने कुरियर करा दिया अपना कैटलॉग, अपना ब्रोशर। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, स्पीकिंग एंगेजमेंट। आपके जो टेलीकॉलर्स हैं या आपके जो मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव है, जो sales एग्जीक्यूटिव है, रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उनका स्पीकिंग एंगेजमेंट बहुत बढ़िया होना चाहिए। अगर आपका कस्टमर आपसे एंगेज नहीं होगा ना बातों में, तो पॉसिबिलिटी ऑफ डील बड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो यहाँ पर आपके अंदर वो स्किल होनी चाहिए कि लोगों को एंगेज कैसे करें। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि सामने वाले व्यक्ति की बात को ध्यान से सुनना, उसकी ज़रूरत को ध्यान से सुनना, उसको ऐसा फील कराना कि भाई ये मेरी बात को अच्छे से समझ रहा है। जब आप अपने ग्राहक की बात को अच्छे से समझेंगे तो आपके साथ एंगेजमेंट बढ़ता चला जाएगा, और जितना बेहतर एंगेजमेंट होगा उतना कस्टमर गेन होने की संभावनाएं भी बढ़ती जाएंगी। नेटवर्किंग मीटिंग्स के थ्रू भी आप नए कस्टमर को रिटेन कर सकते हैं। क्या नेटवर्किंग क्या होता है, आप किसी सोशल एक्टिविटी में गए, वहाँ पर लोगों से मिलो, कार्ड डिस्ट्रीब्यूशन करो, एक दूसरे के बिजनेस के बारे में जानो। नेटवर्किंग की बहुत सारी बिजनेस मीट्स होती हैं, सोशल क्लब्स ऑर्गेनाइज करते हैं प्रोग्राम्स, तो वहाँ पर पार्टिसिपेट करने से भी आपके नए कस्टमर गेन होते हैं, और नए कस्टमर को जब आप फॉलो करते हैं तो BusinessGrowth की संभावना में आता है। इसके अलावा ईमेल मार्केटिंग, फ्रेंड्स आपके पास ईमेल का data city wise, zone wise, pin code wise आप बाय कर सकते हैं और वहाँ पर आप ईमेल ब्लास्ट कर सकते हैं, ईमेल मार्केटिंग कर सकते हैं। जब आप ईमेल मार्केटिंग करेंगे तो जो क्लिक रेशियो है ना बहुत कम होता है ईमेल मार्केटिंग का, पर जितने लोगों ने भी क्लिक किया है, वहाँ एक पॉसिबिलिटी तो है कि आपके प्रोडक्ट के बारे में जान गए। और जब आप रेगुलर मेल किसी को करते रहते हैं ना तो उनको पता होता है इस क्लाइंट्स बंदे की, इस कंपनी की, इस ब्रांड की, इस प्रोडक्ट की बहुत बार मेल आते हैं, चलो चेक करते हैं क्या है। कोई स्पेशल ऑफर आपके पास आई है, कोई स्कीम आपने निकाली है, कोई डिस्काउंट ऑफर आपके पास है, या कोई वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन आप शेयर करना चाहते हैं, तो मेल मार्केटिंग के जरिए आप कर सकते हैं। इवेंट्स पार्टिसिपेशन, बहुत सारे लोग इवेंट्स के माध्यम से अपने बिजनेस को प्रमोट करते हैं और वहाँ से लीड जनरेट करते हैं, कस्टमर गेन करते हैं। अब इवेंट पार्टिसिपेशन क्या होता है? मान लीजिए कोई एक बहुत बड़ा सोशल इवेंट हो रहा है, वहाँ पर आपने स्टॉल बुक कर लिया, वहाँ पर आपने आउटलेट लगा लिया, या वहाँ आपने बोर्ड्स, होर्डिंग्स या फिजिकल प्रेजेंस आपने वहाँ की, लोगों से मिले, बातचीत की, अपने बिजनेस के बारे में बताया, प्रोडक्ट के बारे में बताया। इवेंट पार्टिसिपेशन करना बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है नए कस्टमर गेन करने के लिए। मार्केटिंग स्ट्रेटेजी का ये एक पार्ट है। उसके बाद क्या है, आप अपने क्लाइंट से, अगर आपका क्लाइंट बहुत डिस्टेंस पर है, आप आसानी से वहाँ पहुँच नहीं पा रहे हैं, या कस्टमर आपके आने के लिए तैयार नहीं है, तो आज ना लोग कोरोना काल के बाद ज़्यादातर लोग डिजिटल को लेके बहुत ज़्यादा अवेयर हो गए हैं और बहुत कंफर्टेबल भी हो गए हैं। वो बहुत बात को अच्छे से समझ गए हैं कि भाई जाके मीटिंग करने से अच्छा तो गूगल मीट कर लेते हैं, या ऑनलाइन मीटिंग कर लेते हैं, या वीडियो कॉल कर लेते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर लेते हैं। तो आप अपने कस्टमर से गूगल मीट करें, जूम मीट करें, इससे आपका एंगेजमेंट जो है ज़्यादा बढ़ेगा और जितना ज़्यादा लोगों से आप एंगेज होंगे, नंबर ऑफ क्लाइंट आप गेन कर पाएंगे। उसके अलावा लीफलेट डिस्ट्रीब्यूशन मैंने अभी आपको बताया भी था, आप अपने लीफलेट का डिस्ट्रीब्यूशन कराएं, वो डोर टू डोर भी हो सकता है, वो न्यूज़पेपर इंसर्ट भी हो सकता है, वो इवेंट्स में पार्टिसिपेशन करके भी हो सकता है, है ना, या सिलेक्टेड डेटा पर आप उसको एनवलप में पैक करके कोरियर वेज पर भी भेज सकते हैं। उसके अलावा वेब सर्च, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। फ्रेंड्स, डिजिटल युग चल रहा है, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी के इस युग में जो लोग अपनी इंफॉर्मेशन अपनी वेबसाइट के जरिए लोगों तक पहुंचाएंगे, तो समझ लीजिए आप लोगों के मोबाइल फ़ोन में, लैपटॉप में, डेस्कटॉप में आसानी से सीधे पहुंच जाएंगे। तो ज़रूरत क्या है, अपने वेब सर्च को इंक्रीज़ करने की। अब वेब सर्च इंक्रीज़ करने का मतलब क्या है, आपकी जो वेबसाइट है उसकी रीच बढ़ाएं, उसका एसईओ करें। डिजिटल मार्केटिंग के बारे में जब बताऊंगा तब इसके बारे में बताऊंगा मैं आपको। वेब रीच जब बढ़ेगी तो आपके डिजिटल कस्टमर का फुटफॉल आपके प्लेटफॉर्म पर आएगा, वर्चुअल कस्टमर आपके पास आएगा। फिर आप रेगुलर बात करेंगे, मीटिंग करेंगे, फेस टू फेस मीटिंग करेंगे, मेल करेंगे, तो उनसे मीटिंग की संभावनाएं बढ़ेंगी और ग्रेजुअली आपका बिजनेस तेजी से ग्रोथ की ओर जाएगा और मीटिंग्स कन्वर्ट होने लग जाएंगी। रेफरल मीट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। फ्रेंड्स, कहते हैं ना कि एक सेटिस्फाइड क्लाइंट आपको जो लीड देता है, उस लीड में उस सेटिस्फाइड क्लाइंट की विश्वसनीयता भी जुड़ी होती है। मतलब अगर आपने किसी का आ, कोई प्रोडक्ट बहुत बढ़िया से इंस्टॉल किया है, बहुत अच्छे से उनका काम किया है, तो वो व्यक्ति खुश होकर दूसरे लोगों को भी बताएगा। इसको कहते हैं माउथ पब्लिसिटी। और माउथ पब्लिसिटी में जब कोई व्यक्ति कोई रेफरेंस देता है ना, तो वो रेफरेंस और ज़्यादा लॉयल रेफरेंस हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसकी विश्वसनीयता जुड़ी होती है। इसीलिए आप ये काम करें कि जो रेफरल लीड्स आपके पास आई हैं उनसे रेगुलर मीटिंग करें, प्रोडक्ट के बारे में बातचीत करें, अपने सैंपल दिखाएं, उनकी ज़रूरत को समझें और उनके साथ डील करें। उसके अलावा सोशल क्लबिंग, बहुत सारे सोशल क्लब हैं जो अलग अलग इवेंट करते हैं, प्रोग्राम्स करते हैं, होली मिलन समारोह, दिवाली मिलन समारोह, न्यू ईयर सेलिब्रेशन, है ना, आ, इस तरह के बहुत सारे सोशल इवेंट होते हैं। या जैसे रामायण का कोई पाठ हो रहा है, कहीं पर हनुमान चालीसा का पाठ हो रहा है, कहीं कोई साई संध्या हो रही है, इस तरह के सोशल गैदरिंग प्रोग्राम होते हैं, डांडिया का प्रोग्राम हो रहा है। तो यहाँ पर क्या होता है, लोग सोशल क्लबिंग करते हैं। आज ना लोग किसी भी एक्टिविटी में अपने बिजनेस, अपने रोल मॉडल को जरूर चेक करते हैं कि भाई मेरा बिजनेस का रोल मॉडल क्या है और किस किस तरह से लोगों से मुझे लाभ हो सकता है। सोशल क्लबिंग के माध्यम से भी लोग अपने बिजनेस को गेन करते हैं, अपने कस्टमर को गेन करते हैं और बिजनेस को ग्रोथ की ओर ले जाते हैं। ठीक है ना। नेक्स्ट क्या कर सकते हैं आप, एसोसिएट प्रोग्राम और इवेंट में पार्टिसिपेशन कर सकते हैं एसोसिएशन के माध्यम से। आप एसोसिएट पार्टनर बन सकते हैं। मान लीजिए आप कोई बड़ा इवेंट खुद नहीं कर सकते, मान लीजिए कोई फैशन शो हो रहा है या कोई एग्जीबिशन हो रही है या किसी तरह का कोई सोशल गैदरिंग हो रहा है, वहाँ पर इतना बड़ा प्रोग्राम खुद नहीं कर सकते, लेकिन उसके एसोसिएट पार्टनर बन सकते हैं। कोई भी एक स्पॉन्सरशिप अमाउंट देकर आप उनके साथ टाई अप कर सकते हैं। जब आप स्पॉन्सरशिप अमाउंट देकर उनके साथ टाई अप करते हैं तो उस तरह के लोग आपको साथ में मिलते हैं। तो साथ में मिलने के बाद आपस में लोग इन्फॉर्मेशन को शेयर करते हैं, एक दूसरे के बिजनेस को जानते हैं, ज़रूरत को जानते हैं और एक दूसरे को वो अच्छा रेफरेंस भी देते हैं। तो एसोसिएट पार्टनर या इवेंट में भी आप पार्टिसिपेशन करके बहुत अच्छे से आप अपने बिजनेस को ग्रोथ की ओर ले जा सकते हैं। पब्लिक अवेयरनेस प्रोग्राम, फ्रेंड्स आज ना केवल प्रोडक्ट की मार्केटिंग करना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट पब्लिक के लिए अवेयरनेस करना है। जैसे हमने एक अवेयरनेस कैंपेन चलाया, हमारा स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन का बिजनेस है, हमने एक अवेयरनेस कैंप चलाया कि आप जो अपने घर में मॉड्यूलर किचन लगाते हैं वुडन की, कुछ समय बाद वहाँ दीमक लग जाता है। तो केवल आपका जो खर्चा है ना वो मॉड्यूलर किचन का ही नहीं, वहाँ का स्टोन का, वहाँ का प्लम्बिंग का, वहाँ पर सिविल वर्क का, वो सब खराब हो जाता है। तो आपको क्या करना है, अब आपको हाइजीनिक प्रोडक्ट लगाना है और वो क्या है, स्टेनलेस स्टील प्रोडक्ट। तो कहने का मतलब आप किस तरह से अपने प्रोडक्ट को लेकर अवेयरनेस फैला सकते हैं, लोगों तक जागरूकता फैला सकते हैं, ताकि वो लोग उस प्रोडक्ट से, उस इंफॉर्मेशन से जागरूक हों और आपके बिजनेस के प्रति आकर्षित हों और आपके प्रोडक्ट से आपके साथ डील करें। रेगुलर फॉलोअप स्ट्रेटेजी, ये भी अपने आप में एक चैप्टर है, इसके बारे में हम बात करेंगे कि जो भी आपके विजिट्स हैं, फ़ोन कॉल्स हैं, फेस टू फेस मीटिंग है, डायरेक्ट मेल आपने किया, उनसे रिप्लाई आपके पास आया है, प्रिंटिंग एडवर्टीजमेंट आपने भेजी है, उनसे कस्टमर का बहुत अधिक रिस्पॉन्स आपको आया है, वो जितनी भी कॉल्स है ना, नेटवर्किंग के थ्रू, मेल के थ्रू, इवेंट पार्टिसिपेशन के थ्रू, गूगल गूगल मीट के थ्रू, जूम मीट के थ्रू, जितने भी तरीके आपने अपनाए हैं ना अब तक, उन सभी का रेगुलर फॉलोअप करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो फॉलोअप अपने आप में एक बहुत बड़ी स्ट्रेटेजी है, इसके विषय में हम अलग से चैप्टर में बात करेंगे, लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको अगर अपने कस्टमर गेन करने हैं या अपने कस्टमर को एक लॉयल कस्टमर बनाना है तो आपको ज़रूरत है राइट तरीके से फॉलोअप करना। और फॉलोअप की स्ट्रेटेजी कैसे होगी वो हम अगले चैप्टर में हम बात करेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात क्या है, डोंट ट्राई टू सेल. अभी क्या देखिए, हर व्यक्ति ना एक बात जानता है, अगर आप किसी प्रोडक्ट में डील कर रहे हैं या आप किसी ब्रांड में डील कर रहे हैं, आप कोई कंपनी के ओनर हैं, आप किसी चीज़ की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, ट्रेडिंग कर रहे हैं, होलसेल कर रहे हैं, रिटेल कर रहे हैं, तो आप कहीं ना कहीं प्रोडक्ट सेलिंग पर काम कर रहे हैं। लेकिन हर व्यक्ति ये जानता है कि सामने वाला व्यक्ति मुझे कुछ बेचने आया है।
और जैसे ही कंज्यूमर के मन में एक बात आती है ना, यार ये तो मुझे कुछ बेचने आया या चेपने आया है, तो वो आपकी बात को सुनने के लिए तैयार नहीं होता। तो हमें ऐसी फीलिंग देनी है कि we are not here to sell you something, मैं आपको कुछ बेचने नहीं आया हूँ, मैं आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको आपकी ज़रूरत का प्रोडक्ट बढ़िया क्वालिटी, कम दाम और अच्छी आफ्टर सेल सर्विस के साथ देने आया हूँ। अगर आपको लगता है ये आपके काम का है तो आप मुझसे डील कीजिए। उसके लिए क्या करना है, know the requirement problem of your client. आपके कंज्यूमर की क्या रिक्वायरमेंट है या क्या प्रॉब्लम है, इसको अच्छे से समझ लें पहले। जैसे हमारे केस में बहुत सारे लोग जब आते हैं तो वो इसलिए आते हैं कि भाई हमारा जो किचन है वो दीमक लग गया है, तो हमने सबसे पहले क्या समझा, उनकी प्रॉब्लम क्या है। या कुछ लोग कहते हैं मैं नई बिल्डिंग बना रहा हूँ तो मुझे मॉडुलर किचन चाहिए, तो मैंने उनकी रिक्वायरमेंट को समझा। ये नहीं है कि आप कस्टमर से मिले और अपने प्रोडक्ट की रेंज बताना शुरू कर दिया, मेरे पास ये भी है, ये भी है, ये भी है, इस प्राइस का भी है, इस क्वालिटी का भी है। सबसे पहले उसकी ज़रूरत को समझो। ऐसे तो हम किचन, वैनिटी, वार्डरोब सब कुछ बनाते हैं, कोई आए और सब कुछ ऑफर कर दें तो लगेगा ही इज़ ट्राइंग टू सेल। लेकिन understand the need of your client first, अपने ग्राहक की ज़रूरत को पहले समझें और समझने के बाद या उनकी प्रॉब्लम को या उनकी ज़रूरत को समझें, उसके हिसाब से, उसके हिसाब से उनको प्रोडक्ट ऑफर करें। और उसके बाद क्या करना है, सारी चीज़ों को बहुत सॉफ्टली आपको समझना है, वाइजली आपको समझना है। समझने के बाद आपके पास उस प्रॉब्लम का या उस रिक्वायरमेंट का बेस्ट सॉल्यूशन क्या है, suggest the best solution to the requirement और प्रॉब्लम, उस समस्या का या उस ज़रूरत का आपके पास क्या बेस्ट सॉल्यूशन है वो आप उनको प्रोवाइड करें। जब आप बेस्ट सॉल्यूशन के रूप में अपने प्रोडक्ट को एक्सप्लेन करेंगे, दोस्तों इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके प्रोडक्ट की क्या विशेषताएं हैं, क्या खासियतें हैं उसमें। फर्क इस बात से पड़ता है उन विशेषताओं से ग्राहक को क्या लाभ हो सकता है, क्या बेनिफिट हो सकता है। हर व्यक्ति ये सुनना चाहता है कि मुझे क्या फ़ायदा है। फाइन, तो आपको क्या करना है, उनको बेस्ट सॉल्यूशन प्रोवाइड करना है उनकी ज़रूरत का या उनकी प्रॉब्लम का। आस्क फॉर कंफर्मेशन। बहुत सारे लोग सब कुछ बता देते हैं लेकिन क्लाइंट से आगे डील करने के लिए कोई नेक्स्ट स्टेप नहीं करते हैं। तो कंफर्मेशन के बारे में उनसे पूछें कि सर अगर ये चीज़ आपकी ज़रूरत के हिसाब से ठीक है तो मैं आपको इसकी कॉस्ट बता देता हूँ या इसका प्राइस बता देता हूँ, कैसे आप ले सकते हैं उसके स्टेप्स बता देता हूँ। अपने कस्टमर को कंफर्मेशन के लिए तैयार करें। जब वो कंफर्मेशन के लिए तैयार होगा तभी आपकी डील क्लोज होगी। कुछ लोग क्या करते हैं, कंफर्मेशन तक लाने के बाद डील को वहीं छोड़ देते हैं कि ज़रूरत होगी तो बता देंगे। फ्रेंड्स, कस्टमर को प्रोडक्ट चाहिए तो आपको भी कस्टमर चाहिए जो आपका प्रोडक्ट खरीदे। जितनी ज़रूरत एक लोन लेने वाले व्यक्ति को ना, उतनी ज़रूरत आज बैंक्स को लोन देने की है। इसीलिए लोग लोन देने के लिए भी कॉल करते हैं, है ना। कहते हैं ना कि जिसको पैसे की ज़रूरत होगी तो चल के हमारे पास आएगा। ये ज़रूरत किसकी हुई? बायर की। लेकिन बैंक का क्या काम है? लोगों को लोन देना। तो आज बैंक भी यही बात कहता है कि हमारा काम है लोन देना, तो हम लोगों पर चल कर जाएंगे, उनसे बात करेंगे कि आपको लोन चाहिए तो हमें कॉन्टैक्ट करें। इसीलिए आपके पास पूरे दिन कॉल आता रहता है।
कि भाई लोन चाहिए सर क्या, मैं एच डी एफ सी बैंक से बोल रहा हूँ, क्रेडिट कार्ड चाहिए क्या, ये सर्विस चाहिए क्या, तो वो सर्विस प्रोवाइडर है। आपको इस विषय को ध्यान रखना होगा कि यदि आप डील करना चाहते हैं तो आपको ठीक तरीके से कस्टमर को फॉलो करना है। फॉलोअप और प्री सेल, आपको क्या-क्या तैयारी करनी है। फॉलोअप में आपको क्या तरीके अपनाने हैं ताकि आपकी जो सेल है वो ठीक तरीके से क्लोजिंग तक पहुंचे। Number one, understand need of your client. अभी मैंने आपको बताया था, अपने ग्राहक की ज़रूरत को पहले अच्छे से समझ लें। Never try to offer more and more product to the consumer. अपने ग्राहक को ज़्यादा प्रोडक्ट ऑफर करने का प्रयास ना करें। आपके पास 500 प्रोडक्ट हैं तो क्या वो ग्राहक 500 के 500 ले लेगा क्या? नहीं ना, वो लेगा जिस चीज़ की उसको ज़रूरत है। तो उसके लिए हमें करना क्या है, understand need of your client, अपने ग्राहक की ज़रूरत को समझो। Second, suggest best solution as per requirement या एज अ कंसल्टेंट। अगर आप एक सेल्समैन और एक कंसल्टेंट दो लोगों से मिलें तो आप किसकी बात सुनना पसंद करेंगे? ऑब्वियसली कंसल्टेंट की, क्योंकि सेल्समैन का काम है sales को फोकस करना और कंसल्टेंट का काम है किसी को कंसल्ट करके उसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देना। इसीलिए हर व्यक्ति कंसल्टेंट की बात सुनना चाहता है। Try to be a good consultant related to your product. अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड बेस्ट कंसल्टेंट बने। कंज्यूमर को कंसल्ट करें कि उसकी ज़रूरत के हिसाब से कौन सी चीज़ बेस्ट है। उसके बाद follow up until the deal close. जब तक फॉलो अप करते रहें जब तक वो डील क्लोज ना हो जाए। उसके लिए हमें क्या करना है, if not follow step number one, फिर यहीं से शुरुआत कर दो। रेगुलर प्रोसेस आपको यही रखना है। जब आप रेगुलर प्रोसेस ये रखेंगे तो नंबर ऑफ डील ज़्यादा मैच्योर होगी। उसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले जब आप कस्टमर की Loyalty को grab करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका कस्टमर लॉयल कस्टमर बने या ज़्यादा कस्टमर आप गेन करना चाहते हैं, तो सबसे पहले शो योर केयर। उसकी बात को ध्यान से सुने कि उसको लगे कि भाई ये व्यक्ति मेरी बात की केयर कर रहा है या मेरी केयर कर रहा है या मेरी ज़रूरत को समझ के मुझे बेस्ट सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सकता है। ठीक है, इंप्रूव कस्टमर एक्सपीरियंस। अब वो कैसे होगा, आप डेमोस्ट्रेशन के ज़रिए कर सकते हैं या प्रोडक्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन शेयर करके कर सकते हैं या प्रोडक्ट से रिलेटेड अवेयरनेस फैलाकर ये काम कर सकते हैं। तो आपको देखना है कि कस्टमर का एक्सपीरियंस बेस्ट हो। एड्रेस प्रॉब्लम, अगर कस्टमर किसी प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट के अलावा किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन चाहता है तो उस प्रॉब्लम को हमेशा फोकस करते हुए उसको बेस्ट सॉल्यूशन प्रोवाइड करें। ठीक है नहीं, डीपन एंगेजमेंट, आप इस तरह से बात करें कि आप अपने कस्टमर के साथ बहुत बेहतर तरीके से एंगेज्ड हैं। उसको ये फील ना हो कि यार मैं बोले जा रहा हूँ वो ध्यान ही नहीं दे रहा है। तो ध्यान कस्टमर का तभी आकर्षित होता है जब उसको लगता है मेरी बात को ध्यान से सुन रहा है। फाइन। उसके अलावा boost your sale, regular sales को बढ़ाने पर फोकस करें कि लगातार मेरी सेल बढ़ती जाए। फ्रेंड्स, यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको कहने वाला हूँ ना, आपने नए कस्टमर तो गेन कर लिए, उनका अटेंशन भी गेन कर लिया, आपने sales को भी ग्रो कर लिया, लेकिन वो कस्टमर लॉयल कस्टमर कब बनेगा? लॉयल कस्टमर केवल एक ही कंडीशन में बनता है, वो होता है after sale follow up for loyalty. आप ऐसा क्या करें कि आपका कस्टमर जब आपसे प्रोडक्ट ले ले, आपका काम खत्म हो जाए, तब भी आप उसको फॉलो अप में रखें, तो वो कस्टमर लॉयल कस्टमर बनता है। उसके लिए करना क्या है? एक्सप्रेस ग्रेटिट्यूड। आप सबसे पहले उसको धन्यवाद दें। जब आप किसी भी ग्राहक को काम हो जाने के बाद धन्यवाद देते हैं ना, तो उसको वो एक्सपेक्टेड नहीं होता कि उस कंपनी की तरफ से बाद में भी कोई कॉल आएगा। और जैसे ही आप ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस करते हैं कि आप एक हमारे लिए लॉयल कस्टमर हैं, आपने हमारे प्रोडक्ट या सर्विसेज लिए हैं, इसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं, तो ही फील हैप्पी। उसके बाद आस्क फॉर फीडबैक। फ्रेंड्स, अगर आप दस लोगों से बात करोगे ना, हो सकता है दो या तीन लोग आपको नेगेटिव फीडबैक देंगे, लेकिन आप नेगेटिव फीडबैक सुनने के बाद ना, आप उस फीडबैक को एक्सेप्ट करें और अपने प्रोडक्ट या अपनी सर्विसेज में वो सुधार करें और उनको विश्वास दिलाएं कि सर कोई बात नहीं, अगर आपको ऐसा लगता है तो मैं आपको एक्स्ट्रा सर्विसेज देने के लिए तैयार हूँ। जैसे ही आप ये बात किसी से बोलते हैं ना, तो वो आपका एक लॉयल कस्टमर बन जाता है कि भाई कंपनी को इस बात की केयर है कि मैंने प्रोडक्ट ले लिया, उसके बाद भी मुझसे पूछ रहे हैं सर और कोई सेटिस्फेक्शन में कोई बात रह गई तो बताओ। और जैसे ही आप ऐसा करते हैं तो वो कस्टमर लॉयल कस्टमर बनता है और लॉयल कस्टमर सबसे ज़्यादा हमें रेफरेंसेस देता है। उसके अलावा help them to get started, किसी तरह की कोई उनको प्रॉब्लम आ रही है तो उनको गाइड करें कि कौन सा काम कैसे हो सकता है। अब प्रोवाइड अ स्पेशल ऑफर, आपके पास कोई स्पेशल ऑफर है अपने लॉयल कस्टमर के लिए। आप देखो मारुति ऐसी कंपनी अपने कस्टमर्स के लिए एक स्कीम निकालती है कि अगर आपके घर परिवार में कहीं भी मारुति ऑलरेडी है या मारुति की कोई गाड़ी है तो हम आपको फाइव परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट देंगे या टेन थाउजेंड का एक वाउचर आपको देंगे, आप आरसी की फोटोकॉपी दीजिए। बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स स्टूडेंट्स के लिए एक ऑफर निकालते हैं कि अगर आपके इतने परसेंट मार्क्स हैं तो आपको हम ये एक्स्ट्रा बेनिफिट देंगे, या आपका कोई ब्रदर या सिस्टर हमारे इंस्टीट्यूशन में ऑलरेडी पढ़ता है तो हम आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट देंगे, है ना। तो आप क्या ऐसा कर सकते हैं जो आपको उस ग्राहक को ये महसूस कराए कि मैं उनके लिए एक बहुत बड़ा लॉयल कस्टमर हूँ। उसके अलावा शेयर एडिशनल फीचर, आपने जो भी फीचर्स बताए थे उसके अलावा और कौन-कौन से फीचर्स हैं उस कस्टमर को एक्सप्लेन करें। देखिए हर एक बात में हर एक बात लागू नहीं होगी, हर प्रोडक्ट या हर सर्विस पे सारी बातें लागू नहीं होगी, पर इनमें से कम से कम पाँच या छः पॉइंट ऐसे होंगे जो आपके प्रोडक्ट या आपके सर्विस या आपके ब्रांड पर लागू होंगे। नेक्स्ट, आस्क फॉर रेफरल। अभी प्रॉब्लम क्या है, हम लॉयल कस्टमर तो बना लेते हैं पर उनसे कभी रेफरेंसेज ही नहीं मांगते, और कोई व्यक्ति सामने से बढ़कर ये नहीं कहेगा जी मैं आपको पांच लोग देना चाहता हूँ ग्राहक। आजकल तो रेफरेंसेस देने के लिए भी ऑर्गेनाइजेशंस बनी हुई हैं जहाँ लोग आपस में मिलते हैं, एक दूसरे को रेफरेंसेस शेयर करते हैं, पर शेयर जब करते हैं जब लोग रेफरेंसेस मांगते हैं। तो ask for referral from your existing and satisfied client, ताकि आपके पास एक लॉयल रेफरेंस आए जिसमें उस व्यक्ति की विश्वसनीयता भी जुड़ी हो और डील आसानी से क्रैक हो। उसके अलावा ask if they need help, उनसे पूछ लें सर और कोई किसी तरह की कोई ज़रूरत हो तो आप मुझे किसी भी समय कॉल कर सकते हैं या इस ऑफिस आवर में कॉल कर सकते हैं, मैं हमेशा आपके साथ हूँ, ठीक है ना। सेंड देम आर्टिकल्स और वीडियोस, अगर आपके पास प्रोडक्ट से रिलेटेड आर्टिकल हैं, वीडियोस हैं, इंफॉर्मेशन है जो भविष्य में उस प्रोडक्ट को और बेहतर तरीके से कैसे यूज़ करें इसकी जानकारी दे सकते हैं, तो वो आप ज़रूर दें। उसके अलावा अगर आपकी कंपनी कहीं भी एसोसिएट पार्टनर बन रही है, कोई इवेंट में पार्टिसिपेशन कर रही है, सोशल गैदरिंग कर रही है, कोई एग्जीबिशन पार्टिसिपेट कर रही है, तो invite them in your event. अपने इवेंट में अपने ग्राहक को इनवाइट करें तो उसको लगता है कि मैं इस ब्रांड से, इस कंपनी से जुड़ा हुआ हूँ। मैंने पंद्रह साल पहले इनसे कोई प्रोडक्ट लिया था, पर आज भी ये कंपनी मुझे इनविटेशन भेजती है कि हमारा ये फंक्शन हो रहा है, दिवाली मिलन समारोह हो रहा है, होली मिलन समारोह हो रहा है, या हमारा न्यू ईयर सेलिब्रेशन हो रहा है, या कंपनी का एक इस तरह का इवेंट हो रहा है। तो जब आप रेगुलर उनको इनवाइट करते रहते हैं तो उनसे कंपनी के प्रति आपका जुड़ाव बना रहता है। तो ये वो तरीके हैं जिनको ठीक तरीके से इम्प्लीमेंट करके हम आसानी से नए कस्टमर गेन कर सकते हैं, उनका अटेंशन ग्रैब कर सकते हैं और उन्हीं कस्टमर्स को हम लॉयल कस्टमर बना सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं फिर आपसे एक बात ये कहने वाला हूँ कि भाई जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ बताए हैं ना, इन पॉइंट्स को केवल सुनने के लिए नहीं, इन पर अमल करने पर काम करें। जब आप इन पर अमल करेंगे ना तो बहुत सारे पॉइंट धीरे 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 आपके बिजनेस में इंप्लीमेंट होते जाएंगे और आपको रिजल्ट मिलना शुरू होगा और आपका बिजनेस एक्सपोनेंशियल ग्रोथ तक जाने वाला है। फ्रेंड्स, कहते हैं ना कि टाटा एक बहुत बड़ी कंपनी है। Why Tata is a big company? क्योंकि वहाँ पर उनके लॉयल कस्टमर बहुत अधिक हैं। लोगों को टाटा की विश्वसनीयता बहुत अच्छी लगती है, उनको टाटा ब्रांड पर बहुत अधिक विश्वास है। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि वो कभी भी आपके साथ चीटिंग नहीं करेंगे, गलत नहीं करेंगे और अगर कोई प्रॉब्लम है तो तुरंत उसका सोल्यूशन देंगे। ठीक उस तरह से जब आप अपने बिजनेस में इन सभी बातों को इम्प्लीमेंट करेंगे तो आपका बिजनेस भी बहुत तेज़ी से डेवलप होना शुरू होगा। और ना कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि आज आपने ये पॉइंट इंप्लीमेंट किए, कल से आपका बिजनेस मल्टीप्लाई हो जाएगा, कल से आपकी सेल दुगना हो जाएगी, फिर तीन गुना, फिर चार गुना, फिर पाँच गुना। ये एक रेगुलर प्रोसेस है। जब आप लगातार ऐसा करते रहेंगे तो आपको रेफरेंसेस मिलना शुरू होंगे। ज़रूरी नहीं कि आज आपने किसी को सेल किया तो कल ही वो आपको रेफरेंस देगा। जब उसके लिंक में किसी व्यक्ति को उस तरह की चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी तो वो तुरंत आपका नाम रेफर करेगा। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कस्टमर रिलेशनशिप को बहुत बेस्ट बनाना। आज आप देख लीजिए एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन, जियो जैसी कंपनी के कस्टमर रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जो आप फ़ोन पर आपको आपकी ज़रूरत के हिसाब से चीज़ों को समझाते हैं। ये काम तो कस्टमर वैसे भी कर सकते हैं, शॉप पर जाओ उनसे पैकेज पूछो, वो बताएंगे आपको क्या चाहिए। लेकिन कस्टमर रिप्रेजेंटेटिव आपको गाइड करता है। जब किसी भी ग्राहक को लगता है ना कि ये कंपनी मुझे ठीक से गाइड कर रही है तो विश्वसनीयता बढ़ती है और आपकी Loyalty जब बढ़ती है तो वो कस्टमर आपको रेफरेंसेस भी देता है। आज हमारे पंद्रह पंद्रह साल, बारह बारह साल पुराने जो लोग हैं वो भी हमें रेफरेंसेस देते हैं, just because of good quality product and good relationship between our brand, our company and our customer. तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कोई भी आपके मन में प्रश्न रहेगा उसको डायरी पे ज़रूर नोट करें, नोट्स ज़रूर बनाएं, क्योंकि चीज़ें सुनने में बहुत अच्छी लगती हैं, समझ में आती हैं, लेकिन जब आप उसको इम्प्लीमेंट करते हैं चीज़ें हम भूल जाते हैं। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, नोट्स ज़रूर बनाएं, एक एक करके स्टेप को अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट करते रहें, और अगर कोई भी प्रश्न है तो क्यू एंड ए सीरीज़ में हम आपके क्वेश्चंस का जवाब देंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।